तो मैं आप लोगों को आज बताने वाला हूँ कक्षा सात बारह सी का पहला क्वेश्चन। तो क्वेश्चन दिया है, आकृति पाँच पॉइंट पंद्रह में छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यानी जो ये छायांकित भाग है, ये छायांकित भाग है, इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो चलिए हम लोग बत, तब बताता हूँ कैसे लिखेंगे आप लोग। यहाँ पे लिखिए, लिखेंगे छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर छायांकित भाग का क्षेत्रफल लिखेंगे हम लोग लंबाई वाले मार्ग का क्षेत्रफल, जो ये लंबाई वाला मार्ग है इसका क्षेत्रफल प्लस चौड़ाई वाले मार्ग का क्षेत्रफल माइनस उभयनिष्ठ उभयनिष्ठ मार्ग का क्षेत्रफल। क्षेत्रफल। तो उभयनिष्ठ क्या होगा? तो देखिए आप लोग, ये इधर से रास्ता जो आ रहा है और इधर से रास्ता आ रहा है, इसके बीच में ये बन रहा है ना स्क्वायर, ये उभयनिष्ठ होगा, क्योंकि इस साइड से भी आएंगे तो बीच में पड़े, मतलब बीच में जो आएगा, मतलब इधर से पाँच मीटर मान लो ये है और पाँच मीटर ये है, तो दोनों में से इतना घटेगा ना, तो इसलिए माइनस उभयनिष्ठ हो गया, ठीक है। फिर लिखेंगे हम लोग बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई, क्योंकि आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई, तो फिर से लिखेंगे चौड़ाई वाले का लंबाई गुणे चौड़ाई माइनस भुजा स्क्वायर, क्योंकि ये जो उभयनिष्ठ है ये हमें क्या, क्या बना रहा है, यहाँ स्क्वायर बना रहा है। स्क्वायर का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा स्क्वायर होता है। तो लिखेंगे यहाँ पे लंबाई वाले, हाँ यानी कि लंबाई वाले मार्ग का क्षेत्रफल, तो लंबाई वाले मार्ग का क्या हो जाएगा, तो ये लंबाई वाला मार्ग है, ये भी लंबाई वाला है, मतलब ये लंबाई है, तो 50 मीटर लंबाई इसका मार्ग 5 मीटर है, तो गुणे पाँच। फिर चौड़ाई वाले का कितना लंबाई है, चौड़ाई है, मान लो 40 है लंबाई, मान लो इसे, ये 40 है, इधर 5 है, तो गुणे पाँच माइनस भुजा स्क्वायर, यानी कि जो भुजा स्क्वायर है वह निष्ठ यानी बीच वाला, तो पाँच का स्क्वायर हो जाएगा, तो पाँच पे स्क्वायर।
फिर लिखेंगे पचास का पाँच बार गुणा करेंगे तो हो जाएगा ढाई सौ, प्लस चालीस का करेंगे पाँच बार हो जाएगा दो सौ, माइनस पाँच का स्क्वायर कितना होता है पच्चीस, यानी कि पाँच गुणे पाँच तो हो जाएगा यहाँ पे पच्चीस बराबर ढाई सौ को दो सौ को जोड़ेंगे तो हो जाएगा साढ़े चार सौ, यानी चार सौ पचास, माइनस पच्चीस को माइनस कर देंगे तो हमारा आ जाएगा चार सौ पच्चीस मीटर स्क्वायर। यही हो जाएगा हमारा आंसर। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग अगली वीडियो में।